हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा, स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। दोस्तों मायामी वर्सेस शिकागो के बीच मैच होने वाला है। जो भी ये मुकाबला हारा वो डायरेक्ट आउट हो जाएगा, जो जीता वो डायरेक्ट प्लेऑफ से जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मायामी की बात करूँ तो वो लास्ट का गेम हार करा रही है, शिकागो बुल्स जीत करा रही है। तो दोस्तों मायामी में इंजरी रिपोर्ट देख लीजिए। यहाँ पे दोस्तों दो काइल लोरी, जिमी बटलर और दोस्तों यहाँ पे गाबे विंसेंट का नाम इंजरी रिपोर्ट मैंने चेक किया हुआ है, लेकिन रिसेंटली अपडेट ये आया हुआ है कि काइल लोरी और जिमी बटलर प्रोबेबल है, जहाँ पे अभी भी क्वेश्चनेबल चल रहा है गाबे विंसेंट, ठीक है। बाकी टायलर हीरो, उसके बाद यहाँ पे मैक्स स्ट्रूस है, जिमी बटलर है, सेंटर में बाम अडेबायो है, वो आपको स्टार्टिंग लाइन में देखने को मिल जाएंगे। शिकागो बुल्स की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पे सेम स्टार्टिंग लाइन रहने वाली है। एलेक्स करूसो है, पैट्रिक बेवर्ली है, जैक लविन है, डमार डी रोजन है, सेम एक कंफर्म दोस्तों शिकागो बुल्स की hundred percent confirm starting lineup है, ठीक है। सेंटर में निकोला वुचेविच आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों देख सकते हो लास्ट का गेम मायामी का एटलांटा से हार गए थे। तो यहाँ पे दोस्तों ये देखिए बाम अडेबायो कुछ खास नहीं खेलता, डिफेंस दोस्तों उसका बहुत बढ़िया, नौ रिबाउंड, दो ब्लॉक, तीन स्टील, लेकिन ऑफेंस कुछ खास नहीं रहा था। ऑफेंस दोस्तों काइल लोरी, टायलर हीरो और जिमी बटलर ने काफ़ी अच्छा संभाला था, लेकिन उसकी टीम दोस्तों जीत नहीं पाई थी। ट्वेंटी नाइन मिनट खेलने के बाद भी जीरो पॉइंट अगर देते हैं बेंच से आने वाले खिलाड़ी जैसे कड़ी मार्टिन, तो दोस्तों ये कुछ खास नहीं रहेगा, ठीक है, शायद सॉरी कैलेब मार्टिन। बाकी दोस्तों इसमें कुछ खास है नहीं, क्योंकि दोस्तों मैक्स स्ट्रूस भी फ्लॉप हुआ था, गाबे विंसेंट भी फ्लॉप हुआ था। अब ये सारी आप विनिंग एक बार देख लीजिए, आज की ही भाई लोग विनिंग है, बहुत सारे लोग दोस्तों विनिंग कर रहे हैं आप ही की तरह, ठीक है। ये कुछ खास नहीं दोस्तों, बात करें तो ये सब कुछ फ्री है, इसका कोई भी पैसा नहीं है, जिसमें आपको अमेरिकन बास्केटबॉल देखने को मिल जाएगा, एन जेड एल में जो न्यूजीलैंड बास्केटबॉल लीग चल रहा है वो आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, एन बी ए देखने को मिल जाएगा, ये देख सकते हो सारी की सारी विनिंग। तो आपको भी इसी तरह से भाई लोग विन करना है। तो दोस्तों इस सेम टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, अगर कुछ ना कुछ अगर आपको बास्केटबॉल में प्रॉफिट करना है तो ज्वाइन कर लीजिए। अभी दोस्तों एक बुल्स का एक बार देख लीजिए। बुल्स की बात करूँ दोस्तों यहाँ पर जैक लविन, जैक लविन दोस्तों इस सीजन कई बार आपको सरप्राइज किया होगा, क्योंकि डमार डी रोजन जैक लविन से कई अच्छा प्लेयर है, लेकिन यार हर बार की तरह जैक लविन दोस्तों डमार डी रोजन के प्लेयर परफॉर्मेंस से आगे ही निकल जाता है। निकोला वुचेविच दोस्तों कुछ खास खेल नहीं रहे भाई लोग, ये उससे कई अच्छा है काम करके आपको दे सकता है, उसकी टीम को दे सकता है, लेकिन दोस्तों कुछ खास अभी नहीं खेल रहा भाई लोग निकोला वुचेविच। उससे अच्छा दोस्तों बाम अडेबायो शायद हो इस गेम में, क्योंकि दोनों का सत्रह क्रेडिट होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे एलेक्स करूसो का एक बार आप परफॉर्मेंस देखिए, तीन ब्लॉक के साथ तीन स्टील, ये बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। डिफेंस काफ़ी बेहतर है, इसकी ही वजह से इसको थर्टी वन मिनट खेलने के लिए समय मिला था। बेंच से आकर दोस्तों ये देख सकते हो कोबे वाइट है, पैट्रिक विलियम्स, जिसको टाइम मिलेगा भाई लोग, ये सेम है, टाइम मिलेगा ही मिलेगा उसको, ठीक है। बाकी सारे प्लेयर सब अवॉइड करें, कुछ खास समय उसको नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये बहुत ही टाइट गेम हो सकता है ऐसा मुझे लग रहा है।
तो चलिए दोस्तों अभी ड्रीम इलेवन टीम के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आपने देखा होगा, मैंने ये मैच दोस्तों पूरा देखा हुआ है, काइल लोरी ने कैसा परफॉर्मेंस दिया सब कुछ मेरे को मालूम है। काइल लोरी दोस्तों बेंच से खेला था, बहुत ही अच्छे क्रूशियल टाइम पे उसने थ्री पॉइंटर मेड किया था, ठीक है, थर्टी थ्री पॉइंट स्कोर किया था, तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन दोस्तों मायामी को जीता नहीं पाए थे, तो काइल लोरी एक I am P pick हो गया आपके लिए, क्योंकि सेकंड लास्ट गेम में भी हो सकता है कि ऑफेंस बेंच से आके वही संभाले, ठीक है। लेकिन साढ़े बारह क्रेडिट है, इसलिए सोचने की बात है कि उसको लेना या नहीं। अभी लास्ट सेकंड लास्ट गेम में सो अभी एलेक्स करूसो ऐसा रिप्लेस आप अवॉइड कीजिए, ठीक है। एलेक्स करूसो या लोरी दोनों में से कोई एक ही लेना है। अभी करूसो ने भी दोस्तों तीन ब्लॉक तीन स्टील नौ पॉइंट स्कोर किए थे, ठीक है, काफ़ी बड़ी बात है। तो इसलिए एलेक्स करूसो काफ़ी कम क्रेडिट में, चार क्रेडिट कम है, इसकी वजह से मैं एलेक्स करूसो को अभी ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर जैक लविन अठारह क्रेडिट, दस क्रेडिट उसका इंक्रीज हुआ है, ठीक है। टायलर हीरो चौदह क्रेडिट, साढ़े आठ क्रेडिट दोस्तों पैट्रिक बेवली, गाबे विंसेंट, बाकी प्लेयर्स को निकाल दीजिए। निकोला जोविच तो आउट होने वाला, ये भी निकाल दीजिए, ठीक है। ये चार प्लेयर्स पे ही आपको फोकस करना है। उसके बाद दोस्तों डमा डी रोजन है, यहाँ पे कैलेब मार्टिन है, मैक्स ट्रूस है, कोबे वाइट है, बाकी प्लेयर्स को निकाल दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पावर फॉरवर्ड की बात करूँ तो दोस्तों जिमी बटलर है, पैट्रिक विलियम्स है, केविन लव। दोस्तों अभी केविन लव यार क्या लाजवाब खिलाड़ी है, लेकिन उसका कोच उसको टाइम नहीं दे रहा, तो सारे प्लेयर्स को निकाल दीजिए। उसके बाद दोस्तों बाम और निकोला वुचिच, बाकी सारे प्लेयर्स को निकाल दीजिए। कोडी सेलर और दोस्तों आंद्रे ड्रमोंड को टाइम मिलेगा खेलने के लिए, उसको मिलना ही चाहिए क्योंकि बैकअप सेंटर है, लेकिन कुछ खास समय नहीं मिलने वाला। तो दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मेरे दिमाग में दो कॉम्बिनेशन, पहली बात तो आप दिमाग में बैठ के आप बैठा लीजिए, क्योंकि इस गेम में दोस्तों जैक लविन और डमा डिरोजन को आपको अगर एक साथ लेना है तो या तो बटलर को ड्रॉप करना पड़ेगा या अडोबायो को ड्रॉप करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे तो दोस्तों कोई एक सत्रह क्रेडिट का खिलाड़ी हंड्रेड परसेंट लेना ही पड़ेगा, क्योंकि ये सारे खिलाड़ी तो रिस्की होने वाला है। तो मान के चले कि हमने अडोबायो लिया, जो मुझे निकोला वुसेविच काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अगर डमा डिरोजन और जैक लविन को एक ही टीम में ट्राई करना है, जो मेरे ख्याल से अच्छा नहीं है, क्योंकि बटलर लेना इस गेम में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं स्मॉल लीग की बात कर रहा हूँ, मैं जीएल की बात नहीं कर रहा, ठीक है। तो दोस्तों बटलर इसीलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है, तो मैंने यहाँ पे बटलर ले रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके पास चॉइस है, आप चाहे तो जैक लविन लीजिए, चाहे तो दोस्तों डमा डिरोजन लीजिए। मुझे क्यों यार ऐसा लग रहा है कि इसमें दोस्तों डमा डिरोजन अच्छा हो सकता है। अभी दोस्तों आपने देखा होगा रिसेंटली यार जैक लविन ने कितना बढ़िया परफॉर्मेंस दिया, लेकिन मेरे को ऐसा लग रहा है कि डिमार डिरोजन का थोड़ा सा एक्सपीरियंस काम आएगा, इसीलिए यहाँ पे मैं डमा डिरोजन को ले रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे ऑब्वियसली जैक लेविन को हम अभी नहीं ले सकते, तो यहाँ पे टायलर हीरो, पैट्रिक बेवरली और गाबे विंसेंट, इसमें दोस्तों दो ऐसे प्लेयर्स हैं जिसका कॉम्बिनेशन आप ट्राई कर सकते हो। पहली बात कि अगर आपको काइल लोरी को लेना है तो आप नहीं ले सकते टायलर हीरो को, ठीक है। तो यहाँ पे पैट्रिक बेवर्ली या गाबे विंसेंट दोनों में से कोई एक लेना पड़ेगा। मान के चले कि हम अगर पैट्रिक बेवर्ली को ट्राई करें तो सत्रह क्रेडिट में दोस्तों दो ऐसे प्लेयर्स आएंगे जो आपको यहाँ पे अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों साढ़े सात क्रेडिट पे बेंच से खेलने वाला कोबे वाइट काफ़ी बेहतर खिलाड़ी है, तो मैं कोबे वाइट को लूँगा। और दोस्तों साढ़े नौ क्रेडिट में खेलने वाला यहाँ पे पैट्रिक विलियम्स काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है, तो मैं यहाँ पे पैट्रिक विलियम्स को लूँगा। तो प्रीव्यू आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। अगर आपको काइल लोरी को लेना है, ये बेस्ट है भाई लोग। अगर आपको काइल लोरी को यहाँ पे तो सत्रह क्रेडिट आपको खर्च करनी ही है, ठीक है। यहाँ पे अठारह अठारह क्रेडिट के दो खिलाड़ी आए गए, ठीक है। बाकी काइल लोरी के साथ ये सारे फिक्स खिलाड़ी है। यहाँ पे जो अगर बटलर नहीं लेंगे तो लविन लेंगे, ठीक है। अगर डीरोजन नहीं लेंगे तो लविन लेंगे। तो ये सारे दोस्तों फिक्स होने वाले हैं, आपको भी पता है। तो इसी टाइप से दोस्तों यहाँ पे बस एक चेंज कर सकते हैं, तो वो बस पैट्रिक विलियम्स में कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे पैट्रिक बेवर्ली या एलेक्स करूसो में, ये तीन प्लेयर्स की जगह कोई एक छोटा वाला खिलाड़ी लेके आप टाइलर हीरो को ले सकते हो, बस ये चेंजेस कर सकते हो। उससे अलावा कोई भी चेंजेस, लेकिन उससे अच्छा मुझे कोई ये चेंजेस ये वाला थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, ठीक है। जिसमें स्टार प्लेयर वाइस कैप्टन दो ऑप्शन होने वाला है स्टार प्लेयर वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है। Jimmy Butler SP star player रहेगा भाई लोग। वाइस कैप्टन के लिए बाम अडेबायो काफ़ी बेहतर ऑप्शन है। अगर वो आपको वाइस कैप्टन नहीं चाहिए तो वाइस कैप्टन के लिए डमा डिरोजन, ये होने वाली है पहली पिक, ठीक है। दूसरी बात करेंगे, दूसरी अगर काइल लोरी ना ले तो हम किस तरह से टीम बनाएं, क्योंकि यहाँ पे बटलर, यहाँ पे अडेबायो, यहाँ पे कोबे वाइट, यहाँ पे दोस्तों शायद हीरो और लविन ना आए, क्योंकि यहाँ पे डमा डिरोजन या तो फिर लविन दोनों में से कोई एक लेना होगा। यहाँ पे दोस्तों करूसो रहेगा, क्योंकि यहाँ पे जो है काइल लोरी नहीं रहेगा तो करूसो ही रहेगा। उसके बाद यहाँ पे पैट्रिक विलियम्स को हमने लिया था, यहाँ पर टाइलर हीरो, क्योंकि दोस्तों अगर बेव यहाँ पे लोरी नहीं है तो हम टाइलर हीरो को पसंद करेंगे, ठीक है। साढ़े सत्रह क्रेडिट हमारे पास बचा है भाई लोग, साढ़े सत्रह क्रेडिट में तो यहाँ पे निकोला वुचेविच दोस्तों पीक आएगा अच्छी सी। यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे डमा डिरोजन लेना है, यहाँ पे गाबे विंसेंट। तो यहाँ पे दोस्तों ये देख सकते हो, यहाँ पे डमा डिरोजन, जिमी बटलर, बाम अडेबायो, ये सारे तीन मेन खिलाड़ी आ गए, जिसमें टाइलर हीरो भी काफ़ी अच्छा योगदान दे सकता है, क्योंकि काइल लोरी की जगह हमने टाइलर हीरो को ट्राई किया है। तो मैं, मैं आपको शॉर्ट बताऊँ तो दोस्तों पहला काइल लोरी वाला कॉम्बिनेशन था, ये टाइलर हीरो वाला कॉम्बिनेशन है, ठीक है। जो मुझे पहले वाला काफ़ी अच्छा लग रहा था। अभी बान अभी सुन लीजिए ग्रैंड लीग के, ठीक है। ग्रैंड लीग के लिए दोस्तों जैक लविन काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी पिक है, और दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए ये वाला निकोला वुचेविच काफ़ी बेस्ट, ये दो बहुत ही खतरनाक खिलाड़ी होने वाला भाई लोग ग्रैंड लीग के लिए, जिसको आप ट्राई कर सकते हो। और मैक्स स्ट्रूस और यहाँ पे जो है कैलेब मार्टिन है, ये दो बहुत ही बढ़िया सी पिक है भाई लोग, ये आपको नोट करने की बात है, क्योंकि ये दोनों पिक मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। तो दोस्तों एक काम करते हैं, तो सेकंड टीम में जो हमने, सॉरी दोस्तों अभी जो सेकंड टीम ने करूसो को लिया था, हीरो को लिया था, गाबे विंसन को लिया था, डमा डिरोजन को लिया था, कोबे वाइट को लिया था, बटलर को लिया था, अडेबायो को लिया था, विलियम्स को लिया था। इसमें एक, एक काम आप कर सकते हो, आप जो है ना गाबे विंसन और दोस्तों डिमार डेरोजन की जगह लविन और मैक्स स्ट्रूस ट्राई कर सकते हो। कुछ इस तरीके से आपको प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ, प्लीज़ अब स्टार्टिंग लाइनअप पर वेट कीजिए, क्योंकि इसमें थोड़ी बहुत इंजरी न्यूज़ भी शामिल है इस गेम में। फाइनल टीम आपको अपडेट करके टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगा कितना इन्वेस्ट करना है, कहाँ खेलना है, सब कुछ आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल मेन है, मैंने आपको बोला है कि नीचे लिंक है भाई लोग, ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। Bye bye friends, Hare Krishna, take care.